प्रश्न संख्या ग्यारह, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं को लिखें यदि। प्रश्न ग्यारह का पहला अंश बराबर माइनस दो गुना तीन, हर बराबर कितना दिया है? बीस माइनस पंद्रह। तो अंश कितना है? माइनस दो गुना तीन यानी कितना हो जाएगा? माइनस छः। देखिए माइनस दो गुना तीन यानी तीन दूना छः, माइनस लगा हुआ है तो माइनस प्लस माइनस यानी माइनस छः, और हर कितना हो जाएगा? बीस माइनस पंद्रह, तो बीस में से पंद्रह घटाएंगे तो पाँच, बीस में से पंद्रह घटाएंगे तो पाँच, ठीक है। तो संख्या क्या हो जाएगा? तो संख्या बराबर यानी परिमेय संख्या, तो लिखेंगे परिमेय संख्या बराबर अंश, अंश को पहले लिखते हैं यानी माइनस छः बटा पाँच, और हर को नीचे यानी माइनस छः को अंश को ऊपर लिखते हैं और हर को नीचे। तो अंश क्या है? माइनस छः और हर है पाँच यानी माइनस छः बटा पाँच। तो प्रश्न ग्यारह का पहला इस तरह हल करेंगे। अब देखिए दूसरा, अंश बराबर पाँच गुना माइनस तीन और हर बराबर कितना दिया है? हर बराबर दिया है दो गुना सात, तो अंश पाँच गुना माइनस तीन यानी माइनस पंद्रह और हर दो गुना सात यानी चौदह, ठीक है। तो अंश हो गया माइनस पंद्रह और हर हो गया चौदह, तो परिमेय संख्या क्या हो जाएगा? तो परिमेय संख्या बराबर अंश है माइनस पंद्रह, तो माइनस पंद्रह बटा चौदह, अंश को ऊपर लिखते हैं और हर को नीचे यानी माइनस पंद्रह बटा चौदह इसका उत्तर होगा। प्रश्न तीन, अंश बराबर माइनस अठारह माइनस तीन, हर बराबर माइनस दो गुना पाँच। तो अंश है माइनस अठारह माइनस तीन, तो माइनस अठारह माइनस तीन, अठारह तीन इक्कीस, माइनस दोनों है तो जुट जाएगा और चिन्ह माइनस का ही देंगे, और यहाँ माइनस दो गुना पाँच यानी माइनस दस, हर बराबर कितना हो गया माइनस दस। तो परिमेय संख्या कितना हो जाएगा, परिमेय संख्या बराबर अंश क्या है माइनस इक्कीस और हर है माइनस दस। तो देखिए अंश में भी माइनस है और हर में भी माइनस, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यानी इक्कीस बटा दस। ठीक है, दोनों में माइनस है इसीलिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यानी इक्कीस बटा दस होगा इसका उत्तर परिमेय संख्या बराबर। प्रश्न बारह, निम्नलिखित में x का मान परिमेय संख्या के समूह में ज्ञात करें। तो प्रश्न बारह का पहला, चार एक्स बराबर दो दिया हुआ है, ठीक है, तो x बराबर कितना हो जाएगा दो बटा चार, क्योंकि चार जो है x के साथ गुना में है बराबर के बायां तरफ, तो दायां तरफ चार को भेजेंगे तो भागा में हो जाएगा यानी दो बटा चार, तो दो दूना चार यानी एक बटा दो, इसका उत्तर होगा एक बटा दो। प्रश्न दो, प्रश्न दो में है पाँच एक्स बराबर एक, पाँच एक्स बराबर एक, तो x का मान परिमेय संख्या के समूह में ज्ञात करना था, तो देखिए आ चुका है इसका उत्तर परिमेय संख्या के रूप में एक बटा दो। उसी तरह इसमें पाँच एक्स बराबर एक है, अतः x बराबर हो जाएगा एक बटा पाँच, x के साथ पाँच गुना में है तो बायां से दायां तरफ लाएंगे तो भागा में होगा यानी एक बटा पाँच इसका उत्तर होगा। प्रश्न तीन, तीन एक्स बराबर माइनस चार, तीन एक्स बराबर माइनस चार, अतः एक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस चार बटा तीन। तो तीन को इधर लाएंगे तो भागम हो जाएगा, ठीक है, तो इसका उत्तर हो जाएगा माइनस चार बटा तीन। चार, प्रश्न चार में है तीन एक्स बराबर शून्य, अतः एक्स बराबर हो जाएगा शून्य बटा तीन। तो तीन देखिए गुना में है बायां तरफ, तो दायां तरफ लाएंगे तो भागम हो जाएगा, यानी शून्य बटा तीन। तो शून्य को किसी भी संख्या से भाग देंगे तो शून्य ही आएगा उत्तर, यानी x बराबर शून्य। पांचवा, दो एक्स प्लस तीन बराबर शून्य, तो दो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, माइनस तीन, प्लस तीन को बायां से दायां तरफ लाएंगे तो माइनस तीन, ठीक है, तो बराबर के बायां तरफ है तीन यानी प्लस में है, तो इसको इधर तरफ इधर लाएंगे यानी बराबर के दायां तरफ, तो माइनस तीन हो जाएगा। अतः x बराबर कितना आ गया, माइनस तीन बटा दो, दो गुना में है बायां तरफ तो दायां तरफ आके भाग में हो जाएगा, यानी माइनस तीन बटा दो इसका उत्तर होगा। सिक्स, छठा, तीन एक्स प्लस सात बराबर शून्य, तो तीन एक्स बराबर हो जाएगा माइनस सात, प्लस सात को बायां से दायां तरफ लाएंगे तो माइनस सात, अतः x बराबर माइनस सात बटा तीन, x बराबर कितना होगा, माइनस सात बटा तीन। तो इस तरह हम प्रश्न बारह हल करेंगे। प्रश्न तेरह, निम्नलिखित कथनों में कौन सत्य तथा कौन असत्य है? तो प्रश्न तेरह का पहला, परिमेय संख्या संतावन बटा तेईस संख्या रेखा पर शून्य के बाईं ओर होती है। तो, तो देखिए संख्या रेखा इस तरह से बनाते हैं, तो शून्य हो गया, ठीक है, शून्य के दाएं दायां तरफ हो गया धनात्मक संख्या और शून्य के बायां तरफ ऋणात्मक संख्या, यानी माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, ठीक है। तो शून्य के बाईं ओर ऋणात्मक संख्या हो गया यानी माइनस में, और शून्य के दाईं ओर धनात्मक संख्या यानी प्लस में, ठीक है। तो सं, परिमेय संख्या संतावन बटा तेईस संख्या रेखा पर शून्य के बाईं ओर होती है, तो बाईं ओर तो ऋणात्मक संख्या होता है, तो देखिए इसके साथ तो कोई माइनस का चिन्ह नहीं लगा हुआ है, इसलिए ये असत्य कथन है। तो हम लिखेंगे असत्य, इसके सामने क्या लिखेंगे? असत्य, क्योंकि अगर इसके ये देखिए प्लस में है, दोनों दोनों संख्या यहाँ पे प्लस में है, ठीक है, तो ये शून्य के दाईं ओर होगा, बाईं ओर नहीं होगा, इसीलिए परिमेय संख्या संतावन बटा तेईस संख्या रेखा पर शून्य के बाईं ओर होती है, ये जो कह रहा है वो असत्य है, तो हम असत्य लिखेंगे। परिमेय संख्या सात बटा माइनस चार संख्या रेखा पर शून्य के दाईं ओर होती है, तो देखिए शून्य के दाईं ओर हमेशा धनात्मक संख्या होता है, लेकिन यहाँ पे तो ऋणात्मक संख्या यानी माइनस लगा हुआ है, तो ये तो शून्य के बाईं ओर होगा, ठीक है। देखिए माइनस लगा हुआ है यानी ये ऋणात्मक संख्या हो गया, तो शून्य के बाईं ओर होगा, लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि शून्य के दाईं ओर होती है, तो ये भी असत्य है। परिमेय संख्या माइनस आठ बटा माइनस तीन संख्या रेखा पर शून्य के न तो बाईं ओर न दाईं ओर होती है, तो देखिए शून्य के न तो बाईं ओर न तो दाईं ओर, सिर्फ शून्य ही होता है, ठीक है। तो ये हो गया माइनस माइनस, देखिए दोनों में है तो माइनस माइनस खत्म हो जाएगा, यानी सिर्फ आठ बटा तीन है, तो आठ बटा तीन शून्य के दाईं ओर होगा, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि शून्य के न तो बाईं ओर न दाईं ओर होती है, तो ये भी असत्य है, क्योंकि ये है धनात्मक संख्या, क्योंकि माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो शून्य के ये शून्य के दाईं ओर होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि शून्य के न तो बाईं ओर न दाईं ओर होती है, तो ये गलत है यानी असत्य है। परिमेय संख्या एक बटा दो और माइनस एक संख्या रेखा पर एक दूसरे के विपरीत स्थित होती है, तो परिमेय संख्या एक बटा दो और माइनस एक संख्या रेखा पर एक दूसरे के विपरीत स्थित होती है, तो यह सत्य है, यानी सत्य कह रहा है। कैसे? तो देखिए एक बटा दो हो गया धनात्मक संख्या यानी शून्य के दाईं ओर स्थित, और माइनस एक हो गया ऋणात्मक संख्या यानी शून्य के बाईं ओर स्थित, तो एक है दाईं ओर एक है बाईं ओर, तो एक दूसरे के विपरीत स्थित है, इसीलिए ये सत्य कथन है।